Hello everyone, this is Amanpreet Singh and you are watching TEKNOISTIX. इस लास्ट वीडियो में हम लोगों ने एक रिले के बारे में डिस्कस किया था। हम लोगों ने देखा था कि रिले कैसे वर्क करता है, उसमें कौन-कौन से टर्मिनल्स होते हैं और प्रैक्टिकल रिले होता कैसा है। हमने उसको ओपन करके देखा था कि उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसके अंदर बेसिकली होता क्या है। उम्मीद है गाइस वो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं या फिर आप इस आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। गाइस आज का जो हमारा वीडियो है ये एक वेरिएबल battery charger के ऊपर बेस्ड है। आज हम एक ऐसा चार्जर डिज़ाइन करेंगे जिससे आप अलग-अलग तरह की बैटरीज को चार्ज कर सकते हैं, लाइक 3 वोल्ट, 5 वोल्ट, 7, 9 या फिर 12 वोल्ट, कोई भी बैटरी हो आप एक ही चार्जर के साथ उसको चार्ज कर सकते हैं। और इसी के साथ उस चार्जर में एक फीचर होगा ऑटो कट ऑफ का, यानी कि बैटरी चार्ज होने के बाद ऑटोमेटिकली वो चार्जर आपका बंद हो जाएगा, बैटरी को चार्ज करना बंद कर देगा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है बैटरी चार्जर्स का, क्योंकि समटाइम आप लोगों के साथ हुआ भी होगा या फिर आप लोगों ने सुना होगा कि एक बैटरी को चार्जिंग पे लगाया गया और थोड़ी देर बाद फुल चार्ज होगी, बट किसी ने ध्यान नहीं दिया तो धीरे-धीरे ओवर चार्ज होते हुए वो बैटरी डैमेज होगी। तो उस बैटरी को डैमेज से बचाने के लिए हम ऑटो कट ऑफ का एक चार्जर बनाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस battery charger का जो हमारा सर्किट है ये काफ़ी हद तक हमारी वेरिएबल पावर सप्लाई के सर्किट के साथ मैच होता है, जो वेरिएबल पावर सप्लाई हमने वीडियो में बनाई थी। ऑलमोस्ट सेम सर्किट है, बट उसमें एक चीज़ हम एक्स्ट्रा ऐड करेंगे जो कि एक रिले सर्किट होगा जो उसको ऑटो कट करेगा। तो चलिए देखते हैं स्टार्टिंग से ये कैसे बनता है। तो सबसे पहले तो हमें चाहिए एक ट्रांसफार्मर। तो मैं यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर लगाता हूँ। एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। इसकी जो आउटपुट होगी उसको हमें कनेक्ट करना है एक ब्रिज रेक्टिफायर के साथ। तो मैं यहाँ पे एक ब्रिज रेक्टिफायर बना लेता हूँ। मैं सिंप्लीफाइड फॉर्म में बना रहा हूँ, आप ट्रेडिशनल फॉर्म में भी बना सकते हैं। ये ब्रिज रेक्टिफायर के लिए चार डायोड्स लगा दिए मैंने। इसके बाद एक कैपेसिटर लगेगा हमारा, जो कि फ़िल्टर कैपेसिटर होगा। एक हमारा वोल्टेज रेगुलेटर, जो कि वेरिएबल वोल्टेज रेगुलेटर हम यूज़ करते हैं पावर सप्लाई में, एल एम थ्री वन सेवन, ये यहाँ पे यूज़ होगा। इसके साथ हम एक यूज़ करेंगे 220 ओम का रजिस्टर, जो कि इसका फीडबैक रजिस्टर होता है। इसके अलावा एक पोटेंशियोमीटर, ये तो हो गया हमारा जो वेरिएबल पावर सप्लाई का सर्किट था उसके कंपोनेंट्स। अभी हम इसके अलावा जो चीज़ यूज़ करने वाले हैं एक रिले। रिले यहाँ पे आपको मैं एक सिंपल डायग्राम के साथ दिखा रहा हूँ। जो एक्चुअल इसका ट्रेडिशनल सिंबल होता है वो यहाँ पे मैं नहीं बना रहा ताकि आपको ईजिली समझ आ सके। मैंने वैसी बनाई है जैसी रिले एक्चुअल में दिखती है। पिछली वीडियो हमने रिले के ऊपर बनाई थी, जिसमें उसकी सारी वर्किंग स्ट्रक्चर आपको समझाया था। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। अब इस रिले के साथ हमें जो सर्किट बनाना है, एक इसके साथ हमें कनेक्ट करना है वेरिएबल रजिस्टर, जिससे हम जो कट है उसका पॉइंट सिलेक्ट कर सकें कितनी वोल्टेज के ऊपर हमें कनेक्ट करना है, और दो यूज़ होंगी हमारी एलईडीज़। इन एलईडीज़ के लिए एक प्रोटेक्शन रजिस्टर। तो ये हो गए हमारे कंपोनेंट्स। तो चलिए इनको आपस में कनेक्ट करते हैं। सबसे पहले तो ट्रांसफार्मर से हमें रेक्टिफायर को कनेक्ट करना है। तो ये रेक्टिफायर कंप्लीट करता हूँ पहले मैं। ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर कंप्लीट हो गया। जो ट्रांसफार्मर की वायर्स हैं एक यहाँ पे लगेगी और दूसरी यहाँ पे। यहाँ से हमारे पास जो भी सप्लाई फुल सपोज यहाँ पे हमने ट्वेल्व ज़ीरो का ट्रांसफार्मर लगाया तो 12 वोल्ट एसी आउटपुट देगा, और जो यहाँ पे डीसी में कन्वर्ट होगी, डीसी में कन्वर्ट होने के बाद ये आगे फेड होगी एक फिल्टर कैपेसिटर के पास, जो कि फिल्ट्रेशन का काम करेगा। फिल्टर होने के बाद ये वोल्टेज जाएगी L M three one seven voltage regulator के पास, और L M three one seven voltage regulator की एक एडजस्ट पिन है जो कि कनेक्ट हो जाएगी वेरिएबल रजिस्टर के साथ। इस वेरिएबल रजिस्टर का एक टर्मिनल हम खाली छोड़ सकते हैं, दो टर्मिनल से हमारा काम हो जाएगा। एक को हमने ग्राउंड कर दिया, एक को एडजस्ट के साथ कनेक्ट कर दिया। इन दोनों के बीच में हम वेरी करवा सकते हैं। इसका फीडबैक रजिस्टर है जो कि एडजस्टमेंट और आउटपुट के साथ कनेक्ट होता है, वो हमने कनेक्ट कर दिया। नाउ इतना सर्किट था हमारा जो कि हमने वेरिएबल पावर सप्लाई में भी बनाया था। इसके अलावा जो नए कंपोनेंट्स हमारे ऐड हुए हैं, इससे हम बैटरी चार्ज कर सकते हैं। अगर यहाँ से हम डायरेक्ट आउटपुट सेट करके बैटरी चार्जिंग पे लगाएं, बैटरी डेफिनेटली चार्ज होएगी, बट किसी सर्टन पॉइंट पे जाके वो चार्जिंग ऑफ कर दे, ऐसा सर्किटरी इसमें अभी नहीं है। वो हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पे। तो उसके लिए हमें सबसे पहले तो रिले को समझना पड़ेगा। अगर आप रिले की वीडियो देखिए उसमें आपको रिले के सारे कनेक्शंस पता चल जाएंगे। यहाँ पे आपको मैं नॉर्मली इतना डीपली नहीं बता पाऊँगा, नॉर्मली बता देता हूँ। ये दोनों इसके कॉइल के टर्मिनल्स हैं, ये कॉमन टर्मिनल है और एक नॉर्मली ओपन और नॉर्मली क्लोज, ये पांच टर्मिनल इसमें होते हैं। इसमें कॉइल के एक टर्मिनल को मैं कॉमन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दूंगा।
कनेक्ट करने के बाद इस टर्मिनल को हम कनेक्ट करेंगे वेरिएबल रजिस्टर की आउटपुट के साथ। यहाँ से कनेक्ट हो गया। अब जो हमारा पोटेंशियोमीटर है इसको हम कनेक्ट करेंगे इस दूसरे कॉइल के टर्मिनल के साथ, और पोटेंशियोमीटर का जो सेंटर टर्मिनल है इसको हम ग्राउंड कर देंगे। इस तरीके से दो टर्मिनल्स यहाँ पे कनेक्ट हो गए, दो इसके यहाँ पे कनेक्ट हो गए, एक एक दोनों में खाली है। अब इसके अलावा हमारे पास दो एलईडीज़ हैं जिनको हम इंडिकेशन के लिए लगाएंगे, नॉर्मली ओपन और नॉर्मली क्लोज के साथ, और इनके जो नेगेटिव पोर्शंस हैं उनको आपस में कनेक्ट करके एक रेजिस्टेंस के साथ लगा के इसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे। इस तरीके से जो भी वोल्टेज हम यहाँ पे सेट करेंगे उस सर्टन वोल्टेज के बाद ये रिले है जो इसको पावर को कट कर देगा और हमारी जो चार्जिंग ऑफ हो जाएगी। यहाँ पे हम 12 वोल्ट की रिले यूज़ करेंगे, L M three one seven voltage regulator, ten K का पोटेंशियोमीटर, दोनों टेन के के पोटेंशियोमीटर होंगे। एक आप रेड और दूसरी ग्रीन एलईडी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे वन के का रजिस्टर है, ये हमारा जो फीडबैक रजिस्टर है इसकी वैल्यू टू ट्वेंटी ओम। जो हम कैपेसिटर यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वो थर्टी थ्री हंड्रेड माइक्रोफैरेड और ट्वेंटी फाइव वोल्ट का है। डायोड्स के लिए आप यहाँ पे one N four double zero one diode use कर सकते हैं, और ट्रांसफार्मर का ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कि ट्वेल्व ज़ीरो का ट्रांसफार्मर होगा। और इसके जो आउटपुट टर्मिनल हैं जो आपको निकालने हैं जहाँ से आप बैटरी को पावर दे सकें, वो निकलेंगे इन पॉइंट से। एक तो आपको इस पॉइंट से पिक करना है, यहाँ से आ जाएगा आपका पॉजिटिव टर्मिनल, और जो दूसरा टर्मिनल है वो ग्राउंड का होगा, वो आ जाएगा आपका यहाँ से। तो इन दोनों टर्मिनल्स के साथ आप बैटरी कनेक्ट कर सकते हैं, जहाँ से आप किसी भी बैटरी को चार्ज कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंगली वोल्टेज सेट करके। तो ये सर्किटरी रहेगी हमारे बैटरी चार्जर सर्किट के लिए। तो चलिए अभी इसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके देखते हैं कि ये एक्चुअल में कैसे वर्क करता है। तो गाइस मेरे पास यहाँ पे सर्किट के सारे कंपोनेंट्स हैं। मेरे पास एक पीसीबी है जिसके ऊपर ये सर्किट बनाया जाएगा, एक relay board, L M three one seven voltage regulator, दो एलईडीज़, दो पोटेंशियोमीटर्स, टेन के के वेरिएबल्स, एक हमारे पास है ये वन के का रजिस्टर, ये टू ट्वेंटी ओम का रजिस्टर, और चार डायोड्स हैं हमारे पास ब्रिज रेक्टिफायर बनाने के लिए, और ये हमारा फिल्टर कैपेसिटर। तो चलिए सभी कंपोनेंट्स को फटाफट से इस पीसीबी के ऊपर लगा लेते हैं और उसके बाद इनके कनेक्शन बनाना शुरू करेंगे।
तो गाइज़ ये सारे कंपोनेंट्स हैं जो हमारे पीसीबी के ऊपर लग गए हैं। तो चलिए इनको नीचे से सोल्डर कर लेते हैं ताकि ये अपनी जगह पर फिक्स रहें और यहाँ से गिरे नहीं। तो मैं जल्दी से इनको सोल्डर कर लेता हूँ। तो गाइज़ आप देख सकते हैं ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं ये अपनी जगह के ऊपर फिक्स हो चुके हैं। यहाँ से मैंने इनके कनेक्शंस कर दिए हैं। तो अभी इन सारे कंपोनेंट्स को आपस में कनेक्ट करना है जो हमारे सर्किट डायग्राम के अकॉर्डिंगली। उससे पहले जो एक्स्ट्रा लेग्स हैं जिनकी हमें ज़रूरत नहीं है, मैं उनको यहाँ से कट कर लेता हूँ। भाई जिन एक्स्ट्रा लेग्स की मेरे को ज़रूरत नहीं थी उनको मैंने कट कर लिया है। तो बाकी की लेग्स को यूज़ करके हम इनके कनेक्शंस बनाएंगे और बाकी जो रह गए उन कनेक्शंस के लिए हम इस कनेक्टिंग वायर को यूज़ करेंगे। तो चलिए मैं इसके जल्दी से कनेक्शंस बना लेता हूँ। तो गाइस ये जो सर्किट है हमारा बनके पूरी तरह से रेडी है। यहाँ पे मैंने एक टू पिन कनेक्टर ऐड कर दिया है जिससे मैं ट्रांसफार्मर को ईजीली कनेक्ट कर सकूँ। नीचे की तरफ मैंने सारे कनेक्शंस के बना दिए हैं। आउटपुट के लिए यहाँ पे मैंने दो वायर्स निकाल दी हैं जहाँ से मैं आउटपुट लूँगा। तो चलिए इसको ट्रांसफार्मर के साथ कनेक्ट करके देखते हैं और इसकी जो सेटिंग्स है, वोल्टेज है, वो मल्टीमीटर के ऊपर चेक करते हैं कि किस तरीके से काम कर रहा है। तो मेरे पास यहाँ पे ये ट्वेल्व ज़ीरो का ट्रांसफार्मर है, इसको मैं यूज़ करूँगा। तो सबसे पहले तो मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। चलिए मैंने इस ट्रांसफार्मर को इसके साथ कनेक्ट कर दिया है। अभी पावर सप्लाई ऑन करके देखते हैं। देखते हैं पावर सप्लाई ऑन करते ही ये जो रेड लाइट है हमारी ऑन हो गई है।
अब मल्टीमीटर के साथ इसकी आउटपुट चेक करते हैं कि हमें क्या मिल रही है। तो मल्टीमीटर की एक प्रॉब को यहाँ पे मैं कनेक्ट कर देता हूँ और दूसरी प्रॉब को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। उससे पहले मैं इस मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी के ऊपर सेट कर देता हूँ। तो जो मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अराउंड सेवन वोल्ट मेरे को यहाँ पे आउटपुट के ऊपर मिल रहा है। तो इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं अब इस पोटेंशियोमीटर को वेरी करके। अगर इसको मैं इंक्रीज़ करता हूँ, यहाँ पे वोल्टेज इंक्रीज़ हो रही है। आपकी बैटरी जिस वोल्टेज की है उसके अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे वोल्टेज सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेरे को ये 12 वोल्ट की बैटरी चार्ज करनी है, एक नॉर्मल इस तरीके की बैटरी जो होती है, इस तरीके की जो बैटरी आपको अगर चार्ज करनी है तो इसके लिए आपको इसको अराउंड 14 वोल्ट पे सेट करना होगा। तो इसको अगर मैं इंक्रीज़ करूँ, ज़्यादा हो गया है, अब इसको धीरे धीरे रोटेट कर सकते हैं। अराउंड आप 13.78 या फिर 14 वोल्ट वोल्ट के आसपास इसको सेट कर सकते हैं, जिससे आप इस बैटरी को चार्ज कर सकें। और जो दूसरा पोटेंशियोमीटर हमने लगाया था, ये इसका कटिंग पॉइंट सेट करने के लिए है कि इसको आप रोटेट करके देख सकते हैं कि जहाँ पे जाके कट हो। वोल्टेज आपने सेट कर दी, अब आप इसको धीरे धीरे रोटेट कीजिए। जब आपकी डिज़ायर्ड वोल्टेज के ऊपर ये पहुँच जाएगा तब ग्रीन लाइट ऑन हो जाती है। तो अभी रेड लाइट है, दैट मीन्स अब ये चार्ज करेगा और बैटरी फुल होते ही ये आपकी जो ग्रीन लाइट ऑन हो जाएगी और वोल्टेज आपकी ज़ीरो हो जाएगी। वापस अगर लेके जाएं इसको हम, तो अगेन रेड लाइट ऑन हो गई। हमारे पास जो वोल्टेज हमने सेट करी थी वो मिल रही है। बैटरी अगर पूरी चार्ज हो जाए उसके बाद ये कट कर देगा और वोल्टेज को ज़ीरो कर देगा। तो इस तरीके से ये सर्किट वर्क करता है। आप अपनी किसी भी बैटरी के लिए सर्किट को यूज़ कर सकते हैं और उसके लिए इजीली आप एक चार्जर बना सकते हैं।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। साथ में bell icon को भी प्रेस करें, इससे आपको हर आने वाली वीडियो का notification सबसे पहले मिल जाएगा। मैं आपसे मिलूंगा अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए कीप सपोर्टिंग। Thank you.